Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। दायां हाथ फड़कने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, पिछले वीडियोस में मैंने आप सभी को महिलाओं और पुरुषों की आंखें फड़कने का और होंठ फड़कने का मतलब बताया था। यदि वह वीडियोस आपको देखना है तो नीचे दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यदि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आज के दौर में यदि हम हाथ फड़कने की बात करें तो आज की युवा पीढ़ी सिर्फ इसे एक अंधविश्वासी मानती है, परंतु यदि हम शास्त्रों की बात करें, खास तौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार व्यक्ति का शरीर अत्यंत संवेदनशील माना जाता है, जो कि भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराता है। ऐसा माना जाता है कि सामुद्रिक शास्त्र या अंग शास्त्र की रचना कार्तिकेय जी ने की थी, जिसमें मनुष्य के अंगों के फड़कने का विस्तृत विवेचन किया गया है। इसके अनुसार अंगों के फड़कने के पीछे कई गूढ़ रहस्य छिपे हुए हैं, जो समय-समय पर व्यक्ति को शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते रहते हैं। इस शास्त्र में हाथों के फड़कने का भी विस्तृत विवेचन किया गया है। तो आइए जानते हैं हाथ फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी मनुष्य का दायां हाथ फड़कता है तो यह अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ऐसे व्यक्ति को निकट भविष्य में धन लाभ अथवा मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो सकती है। वहीं दाएं हाथ की यदि हथेली फड़कती है तो भी यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। निकट भविष्य में आपको मान सम्मान या पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति हो सकती है। वहीं यदि किसी मनुष्य का दायां हाथ का अंगूठा फड़कता है तो भी यह अत्यंत शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपको शुभ समाचार मिलने के आसार हैं। दोस्तों, हाथों की उंगलियां फड़कना भी अत्यंत शुभ माना जाता है। यह यह संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपकी किसी प्रिय से मुलाकात हो सकती है अथवा आपके संबंध और अधिक मधुर हो सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के हाथों के फड़कने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, विज्ञान के अनुसार मनुष्य के हाथों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है। यदि आपका हाथ ज़्यादा फड़के अथवा लगातार फड़के तो आप किसी कुशल चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। विज्ञान की माने तो हाथों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की एक आम प्रक्रिया है, परंतु यदि शास्त्रों की माने, खासतौर पर सामुद्रिक शास्त्र की, तो हाथों के फड़कने के पीछे कई गूढ़ रहस्य छिपे हुए हैं जो समय-समय पर व्यक्ति को शुभ और अशुभ घटनाओं का संकेत देते हैं।
दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।